ये जो एक मौसम के जाने का और दूसरे मौसम के आने का समय होता है ना, ये एक गार्डनर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक ऐसा टाइम है जब हमें अपने Plants को इम्प्रूव करने का मौका मिलता है, हमें नए नए Plants ग्रो करने का चांस मिलता है। और ऐसे ही वक्त पे अगर हम अपने Plants की केयर नहीं कर पाते हैं तो हमें इसका पछतावा भी बहुत ज़्यादा होता है। इस वीडियो में आज आपको कुछ ऐसे काम बताने वाली हूँ जो आपके Plants की हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए काम आएंगे, आपके Winter Garden की तैयारी में काम आएंगे, आपके पुराने Plants को, Permanent Plants को अच्छे से winter का जो सीज़न है वो बिताने में काम आएंगे और नए Plants को नई नई ग्रोथ लेने में काम आएंगे। मेरे इस पारिजात के प्लांट पे, इस हार सिंगार के प्लांट पर नई नई बर्ड्स आनी शुरू हो चुकी हैं। ये इस बात का इशारा है कि सर्दियों ने अपनी दस्तक दे दी है। पर इसी वक्त मेरे पुराने Plants, कुछ ऐसे Plants जो अभी डॉर्मेंसी में नहीं गए हैं, अपनी ग्रोथ कर रहे हैं, उनकी ग्रोथ भी नहीं रुकी है। तो ये बेस्ट टाइम है अपने दोनों टाइप के, winter एंड समर दोनों टाइप के Plants को बहुत अच्छी केयर देने का और उनकी हेल्थ को बहुत इम्प्रूव करने का। तो चलिए आज इस वीडियो में इसी बारे में डिटेल में बात करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवानी और मेरे चैनल Plants My Peace में आप सबका स्वागत है। अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी तो आपको समझ आ गया होगा कि अब तक मैं अपने Winter Garden के सीड्स लगा चुकी हूँ। जी हाँ, सबसे पहला और सबसे ज़रूरी काम जो आपको October month में कर लेना है वो है आपको सीड्स लगा लेने हैं। अगर आपने कभी सीड्स नहीं लगाए हैं तो ये एक्सपीरियंस इस बार ज़रूर लेकर देखिए। सीड्स से जो Plants ग्रो होते हैं उनकी फीलिंग ही अलग होती है। मेरे काफ़ी Plants ग्रो होने शुरू हो चुके हैं, मेरे छोटी-छोटी पौध उग चुकी है और वो एक अलग ही तरह की खुशी मुझे दे रही है। मैं वेट कर रही हूँ इनमें ट्रू लीव्स के आने का, इनको थोड़ा सा और बड़ा होने देने का, जब ये इतने बड़े हो जाएं कि मैं इनको ट्रांसप्लांट कर पाऊँ। कुछ सीड्स हैं बहुत जल्दी दो दिन में ही ग्रो हो चुके हैं, कुछ हैं जो भी थोड़ा थोड़ा टाइम ले रहे हैं। फ़िलहाल मैं बस इनको पैम्पर कर रही हूँ, इनको मॉइस्चर दे रही हूँ और इनको ऐसी जगह रख रही हूँ जहाँ इनको इनडायरेक्ट सनलाइट या सेमी शेड एरिया जो कह सकते हैं वहाँ रख रही हूँ। हो सकता है मेरी आने वाली वीडियो में आपको इनकी सीडलिंग्स दिखे, इनकी पॉट दिखे, जिन्हें मैं नए नए पॉट्स में रीपॉट कर रही हूँ, इनको ट्रांसप्लांट कर रही हूँ। मैंने फ्लावर्स के सीड्स के साथ साथ वेजिटेबल्स के भी बहुत सीड्स उगाए हैं। ये एक बहुत बड़ा टैंक है जिसके अंदर मैंने पालक के, बैंगन के, टमाटो के सारे सीड्स को मैंने ग्रो किया है और इनमें ग्रोथ आ चुकी है। आप यकीन मानिए, जब ये जो होम ग्रोन वेजिटेबल्स आप खाएंगे ना, इसकी खुशी आपको बहुत अलग लगेगी, इसका स्वाद आपको बहुत अलग लगेगा। इसलिए सबसे पहला काम बिना हिचके आप ये कर लीजिए। दूसरा काम जो आपको करना है वो है कटिंग्स लगाने का। ये बेस्ट टाइम है कोई भी कटिंग ग्रो करने का। अगर कोई भी प्लांट है जो कटिंग से ग्रो हो सकता है उसको इस वक्त लगाना बेस्ट है, ताकि वो प्लांट आपके पास आगे के लिए तैयार रहे, क्योंकि बहुत सर्दियाँ आने पर आप कटिंग्स नहीं लगा पाएंगे। मैंने अपने क्राइसेंथेमम के भी पुराने Plants की कटिंग्स लगा ली है, उनमें नई नई ग्रोथ आनी शुरू हुई है। आप ये ऊपर के लाइट कलर के लीव्स देखिए, नई ग्रोथ का इशारा है। अगर आपके पास पुराने winter plants हैं तो आप उनको रीग्रो कर सकते हैं, आप कोई भी नए प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं। इस बेस्ट टाइम में आपके पास नए नए पौधे तैयार होने वाले हैं।
तो इन नए नए पौधों के साथ साथ नए नए पॉट्स की भी शॉपिंग कर लीजिए, क्योंकि जब ये बहुत सारे Plants आपके पास होंगे तो आपको बहुत सारे पॉट्स की ज़रूरत पड़ेगी। पर आप पुराने Plants को बिल्कुल नहीं भूल सकते हैं। पुराने Plants में उगने वाली खरपतवार हो, उसको हटाना है, उनमें आपको खाद देनी है, ये सब काम भी इस वक्त आपको ज़रूर कर लेने हैं। मैं अपने पुराने जितने भी Plants हैं उनमें जो भी अनवांटेड Plants उगे हुए हैं, जो भी खरपतवार, घास, वीड्स, जो भी ग्रोथ है, उन सबको हटाकर अपने Plants को न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रही हूँ। अब जो भी मैं न्यूट्रिशन प्रोवाइड करूँगी, इसके बाद ये न्यूट्रिशन इनके ग्रोथ पीरियड में ही दिया जाएगा। फिलहाल मैं अपने Plants में जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रही हूँ उसमें सबसे पहले मैं ले रही हूँ Vermicompost. देखिए, कहने की बात ही नहीं है, आपके किसी भी प्लांट को, किसी भी टाइप के प्लांट को खाद की बहुत ज़रूरत होती है। दूसरे नंबर पे मैं ले रही हूँ फंगीसाइड। कोई भी प्लांट फंगस के अटैक में बहुत ईजिली आता है, स्पेशली जब वेदर चेंज हो रहा हो। इसी फंगस से बचाने के लिए, इसी इंसेक्ट से बचाने के लिए मैं Neem Khali और साथ में ले रही हूँ मैं मस्टर्ड केक। मस्टर्ड केक आपके प्लांट को थोड़ी सी वार्मथ प्रोवाइड करता है और उनकी ग्रोथ में बहुत हेल्प करता है। साथ में मैंने लिया है एप्सम सॉल्ट और सीवीड। सीवीड के अंदर मल्टी न्यूट्रिशंस होते हैं और एप्सम सॉल्ट आपके प्लांट को खाना बनाने में हेल्प करता है। देखिए, भले ही आपके परमानेंट प्लांट बहुत सर्दियों में डॉर्मेंसी में चले जाएंगे, ग्रोथ नहीं करेंगे, पर अगर आप इन्हें अभी इतना न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर देंगे कि जब तक बहुत ठंड आएगी, जनवरी तक की ठंड आएगी, तब तक ये अपनी ग्रोथ कर रहे हैं, उस ग्रोथ को ये इम्प्रूव कर सकते हैं और उसके बाद ये अपने लिए इतना फूड स्टोर करके रख सकते हैं, अपने लिए इतना न्यूट्रिशन रख सकते हैं कि ये बाकी का पूरा सीज़न सर्वाइव कर सके। तो इसलिए इस वक्त अपने Plants को न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर दीजिए। इसके बाद आपको नेक्स्ट टाइम अपने Plants को न्यूट्रिशन इनके नेक्स्ट वेदर में ही देना है। मैं इन सारे Fertilizers को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। देखिए, वैसे तो होता कि मैं कभी कुछ देती, कभी मस्टर्ड केक देती, कभी सीवीड फर्टिलाइज़र देती, लेकिन मैंने ये सारे न्यूट्रिशन एक साथ मिक्स करके अपने Plants को इसलिए दिए हैं क्योंकि अब मैं अपने Plants को जल्दी से, इनफैक्ट काफ़ी महीनों तक कुछ प्रोवाइड नहीं करने वाली हूँ उन Plants को जिनका ग्रोथ अब रुक चुकी है। मैंने नॉर्मली जो Plants हैं उनमें तो ये फर्टिलाइज़र एक से दो मुट्ठी मिक्स कर दिया है और उसके बाद अच्छे से उसमें वाटरिंग कर दी है, जिससे मेरे Plants अपना जो भी फर्टिलाइज़र वो स्लोली स्लोली ले सके। लेकिन ये उन Plants के लिए ठीक था जिन पर फ्लावरिंग नहीं होती है। जिन Plants पर फ्लावरिंग होती है उसमें कुछ और मिलाना भी ज़रूरी है, जो मैं आगे मिक्स करने वाली हूँ, जिससे मेरे Plants पर फ्लावरिंग होती रहे, क्योंकि अभी तक मेरे किसी भी परमानेंट प्लांट ने या किसी भी समर प्लांट ने फ्लावरिंग नहीं रोकी है और उनकी फ्लावरिंग इम्प्रूव रहे। जैसे हिबिस्कस है, देखिए उसकी फ्लावरिंग सर्दियों में भी नहीं रुकती है, बस फ्लावर्स के साइज़ का थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है, लेकिन ये Plants अपनी ग्रोथ करते रहते हैं। आपको पता है जब आप डाइटिंग करते हैं या आप बीमार होते हैं तो आपकी बॉडी अपना ही फैट यूज़ करती है। बस कुछ ऐसे ही ये जो प्लांट में न्यूट्रिशन हमने डाले हैं ना, ये प्लांट अपना न्यूट्रिशन अपने डॉर्मेंसी में यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पर अपने Flowering Plants में डीएपी के जो दाने हैं वो डाल रही हूँ, बहुत थोड़े से आठ दस दाने, एक मेरे दस से बारह इंच के पॉट के लिए सफिशिएंट है। डीएपी आपके Plants की जो फ्लावरिंग है या फ्रूटिंग है उसमें हेल्प करती है, तो इसलिए अगर आपके पास Flowering Plants हैं और आपको लग रहा है उनमें फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं तो आप उनमें डीएपी ज़रूर ऐड कर सकते हैं।
चलिए, ये तो एक नॉर्मल चीज़ थी। नेक्स्ट जो आपको करना बहुत ज़रूरी है वो है अगर आपका कोई भी प्लांट रूट बाउंड हो चुका है या फिर आपके प्लांट में ग्रोथ नहीं हो रही है या किसी भी वजह से आपको उसको रीपॉट करना पड़ रहा है। जैसे ही मेरा ये इक्सोरा का प्लांट है, मुझे लगा कि इसमें कुछ रूट बाउंड था या मुझे इसका पॉट छोटा लग रहा था, तो मैंने इसका पॉट चेंज करने के लिए इसको रीपॉट कर दिया। क्योंकि इस वक्त अगर मैं अपने प्लांट को रीपॉट करूँगी तो वो फिर भी अपने आप को सेटल कर सकता है, अपने आप को एडजस्ट कर सकता है वेदर की वजह से, क्योंकि वेदर ना बहुत गर्म है ना बहुत ठंड है। लेकिन अगर मैंने ये काम बहुत सर्दी में किया या बहुत गर्मी में किया होता तो शायद मेरा प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाता। नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट मेरे लिए है वो है अपनी पुरानी मिट्टी को प्रिपेयर करना। मैंने अपने Plants में जो भी पुरानी मिट्टी थी, जो पुराने Plants सूख चुके थे या पहले जो भी मिट्टी मेरे पास पड़ी थी, उन सबको अच्छे से धूप लगा दी है, ताकि अब जो मैं नए Plants ग्रो कर रही हूँ, जो नए सीड्स मैंने लगाए या फिर जो नए Plants मैं ख़रीदने वाली हूँ winter season के सीज़न Plants जो हैं, मैं उन सबको आराम से लगा सकूँ, क्योंकि तब शायद इतनी तेज़ धूप नहीं होगी कि ये मिट्टी बहुत जल्दी और बहुत आराम से सूख सके। चलिए, उम्मीद करती हूँ मेरी दी हुई इन्फॉर्मेशन आपके काम आने वाली है और आप भी अपने Garden को विंटर रेडी करने वाले हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ Share करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और Comment करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हैप्पी Gardening.